नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे, आनंद में होंगे। 26 जुलाई 2022 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूं। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। शुरुआत करते हैं सुबह के संचित पंचांग से। सूर्योदय होगा पाँच बज के अड़तीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा सात बज के सत्रह मिनट पर शाम को। तिथि है त्रयोदशी, योग है व्यघात, नक्षत्र है आद्रा, वार मंगलवार, अभिजीत मुहूर्त बारह बजे से लेकर बारह बज के तिरपन मिनट तक, पक्ष कृष्ण पक्ष, राहु काल तीन बज के बावन मिनट पीएम से लेकर पांच बज के चौंतीस मिनट पीएम तक, श्रावण शिवरात्रि, मासिक शिवरात्रि, द्वितीय मंगला गौरी व्रत आज का शुभ पर्व है। तो शिव जी को प्रसन्न करने का बहुत अच्छा दिन है। मासिक शिवरात्रि है, श्रावण शिवरात्रि है, सावन की शिवरात्रि है। तो ऐसे में ये क्या आया? शिव का सबसे प्रिय कवच, रुद्राक्ष कवच, ओरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष कवच। ये कवच जिसके पास है उसके पास महाकाल का आशीर्वाद है। आपको मैं एक जल्दी से एक बात बता देता हूं। ये कवच जब आप धारण करेंगे ना तो कितने ज्योतिर्लिंग हैं? बारह ज्योतिर्लिंग है। तो बारह ज्योतिर्लिंग का आशीर्वाद आपके पास होगा। मानो बारह ज्योतिर्लिंग के दर्शन आपने कर लिए, शिव का आशीर्वाद आपको मिल गया। इससे बड़ी बात कुछ नहीं है। और सावन के महीने में और सावन की मासिक शिवरात्रि में इसको खरीदना मानो जैसे आपने जीवन का सबसे बड़ा पुण्य कर दिया हो। तो ये पुण्य कमाने का दिन है। जो इसको खरीदेगा वो पुण्य कमाएगा और अपने भाग्य को तो मजबूत करेगा ही करेगा। भगवान शिव आपको मौका दे रहे हैं कि आप अपने पापों को दूर करें, अपने कष्टों को दूर करें और शिव का आशीर्वाद आशीर्वाद प्राप्त करें। एस चौदह लिखकर भेजें, कोड है इसका, ग्यारह सौ रुपए कीमत है, एक के साथ एक फ्री है। आज के दिन इसको वही खरीद पाएंगे जो शिव भक्त होंगे। अभी ऑर्डर करें। मेष राशि, आज आप थकान और आलस के शिकार होंगे, लेकिन आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आप जो भी काम होगा उसको कर लेंगे। आप बिल्कुल घबराएंगे नहीं, डरेंगे नहीं, आप काम करके मानेंगे। इसके साथ साथ आपकी जो भी इच्छाएं हैं वो आज पूरी होंगी।
जो आपने पिछले दिनों में काम किया था उसका रिजल्ट भी आपको बढ़िया मिलेगा। आपको लोकप्रियता हासिल होगी, आपकी कमाई बढ़ेगी, आपको आपके अधिकारियों का पूरा साथ मिलेगा। आप बहुत अच्छी तरीके से लोगों से बातचीत करेंगे। प्रेमी प्रेमिका थोड़े एक दूसरे से नाराज हो सकते हैं। आपकी आंख में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। कुछ छोटे मोटे नुकसान होंगे, उनसे बचने के लिए आपको भगवान भोलेनाथ की शरण में जाना चाहिए। कोई नया वाहन खरीद सकते हैं। माता पिता से धन की प्राप्ति के योग हैं। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे। आपकी जमा पूंजी बढ़ने का दिन है। आपको अच्छे मौके मिलेंगे। आज आप प्लानिंग करते हुए आगे बढ़िएगा। आप नौकरी में कोई बड़ा पद पा सकते हैं, आपको कोई नया ऑफर मिल सकता है। बड़ी बड़ी रुकावटें दूर होंगी, कोई बड़ा धन लाभ होगा, आमदनी के नए सोर्स बनेंगे, कोई यात्रा भी आपकी सफल होगी। कहीं सुनी बातों पर ध्यान मत दें, अपने कामों को करते रहें। हनुमान जी की उपासना करिए। हनुमान जी को आज शमी के फूल, शमी का वृक्ष होता है उसके फूल या पत्ती चढ़ाएं और हनुमान चालीसा पढ़ें और भगवान शिव पर भी ये सब अर्पण करें। मिथुन राशि, आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे। यह समय शेयर मार्केट पर निवेश करने के लिए शुभ है। आप आत्मनिर्भर रहेंगे। कुल मिलाकर आपके लिए प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ के लिए जाएं तो बहुत ही बेहतर रहेगा। महिलाओं को आज प्रमोशन मिल सकता है। खर्चों पर थोड़ा अंकुश लगाइएगा। आर्थिक पक्ष पहले से बेहतर होगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन बहुत बढ़िया रहेगा। आज आपको अति उत्साही नहीं होना है, धैर्य से काम करना है और घरेलू जरूरतों की जरूरतें जो होती है वो पूरी होती हुई नजर आ रही हैं। आज लेन देन होगा काफी ज्यादा, पैसों को सोच समझ के खर्च करिएगा। किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेकर आप धन का निवेश कर सकते हैं। कर्क राशि, आज आपका खर्चा बढ़ सकता है। व्यर्थ के धन खर्च से बचिएगा, वरना आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। छोटे भाई बहन आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। जीवन साथी से रिश्तों में कड़वाहट आ सकती है। स्वयं पर नियंत्रण रखें, व्यर्थ के वाद विवाद से बचे। आज स्वास्थ्य को लेकर आपको चिंता करनी पड़ेगी। कार्यों में आज आपको परेशानी आएगी। कोशिश करेंगे तभी सफलता मिलेगी। आलस करेंगे तो नुकसान होगा। घर में कुछ अचानक ऐसे मामले सामने आ सकते हैं जिनको निपटाने में पैसा खर्च होगा। कुछ मामलों में आपको समझौता करना पड़ सकता है। घर के बाहर भागदौड़ बढ़ सकती है। फील्ड में आपको जाना पड़ सकता है। नौकरी में भागदौड़ बढ़ सकती है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं शाम को आपको छोटा मोटा लाभ होता हुआ ही दिखाई पड़ेगा। भागदौड़ होगी, खूब बहुत कुछ आज वैसा होगा जैसा आपके मन मुताबिक नहीं होगा, लेकिन अंततः आप ये कहेंगे कि भागे, दौड़े, परेशान हुए, लेकिन नुकसान नहीं हुआ। अगर आपको काल सर्प दोष, शनि से संबंधित कोई दोष, राहु से संबंधित कोई दोष, जुपिटर यानी गुरु से संबंधित कोई दोष, सूर्य से संबंधित कोई दोष आपकी कुंडली में है और आप परेशान हैं, आपकी शादी नहीं हो रही, बच्चे नहीं हो रहे, नौकरी लगी है लेकिन मन पसंद नहीं है, नौकरी में पैसा अच्छा नहीं है, कुछ भी इस तरीके की समस्याएं हैं, घर में कलह कलेश है, पैसा टिकता नहीं है, नजर दोष है, शत्रु की पीड़ा है, अगर ऐसी समस्याओं से आप जूझ रहे हैं, व्यापार चलता नहीं, तो इस कवच को धारण करें। ये शिव कवच आपको इन सब परेशानियों से मुक्ति दिला देगा, क्योंकि इसके अंदर ताकत है सूर्य को मजबूत करने की, इसके अंदर ताकत है देवगुरु बृहस्पति को मजबूत करने की, इसके अंदर ताकत है महादेव के आशीर्वाद की, इसके अंदर ताकत है शनि को शांत करने की, राहु को शांत करने की, केतु को शांत करने की, इसके अंदर ताकत है समस्त सुख सुविधाएं को आपके समक्ष लेकर आने की, आपके मृत आपके व्रत मरे हुए ग्रह शांत ग्रहों को ताकत देकर जीवित करने की। यकीन मानिए बहुत फायदा होगा। पहनिए, लाभ उठाइए। एस फोर्टीन कोड है और ग्यारह सौ रुपये कीमत है, एक के साथ एक फ्री है। ओरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष। सिंह राशि, आय और व्यय समान रहेगा। आज आप अपनी आय और जो है उसको बढ़ता हुआ देखेंगे, खर्चे भी थोड़े से बढ़ेंगे। प्रेम संबंध में निश्चित रूप से सुधार होगा। आपकी आमदनी धीमे धीमे बढ़ेगी। विद्यार्थी हैं तो आपको पढ़ाई लिखाई में आपके दोस्तों यारों की मदद मिल जाएगी। टीचर का सपोर्ट आपको लेना पड़ सकता है। आज आप जो कुछ भी करेंगे उसमें आपका उत्साह बना रहेगा। जो कुछ भी करेंगे उसको सोच समझ कर करिएगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। संपत्ति के सौदे आपको मिलने वाले हैं। नौकरी पेशा जातकों के लिए तरक्की के रास्ते आसान बनने वाले हैं। रुकी हुई योजनाएं चालू होने वाली हैं। प्रेम संबंधों में निकटता आएगी। वैवाहिक जीवन ठीक रहेगा। आप मित्रों के साथ घूमने फिरने का आनंद भी ले सकते हैं। आज आप भोजन सोच समझ के करिएगा, पेट की गड़बड़ी हो सकती है। अब फिर से हम एक बार दर्शन करते हैं शिव प्रिय रुद्राक्ष कवच के। ये एक के साथ एक फ्री, ये दो हैं, ऐसे धागे में आपको मिलेगा। आप इसको धारण करेंगे और शिव का आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। सावन के महीने में इसको पहनना यानी कि शिव का प्यारा बनना, शिव का आशीर्वाद प्राप्त करना। आप सभी लोग इसको धारण करें, पहने, फिर देखिए जीवन में कितना आनंद आता है। एस फोर्टीन कोड है और लिखें, फोन करें, जानकारी प्राप्त करें, कोरियर से आपके घर भेज दिया जाएगा। ओरिजिनल नेपाली शिव कवच जो रुद्राक्ष से बना हुआ है, आपकी राशि के अनुसार इसको तैयार किया जाएगा और आपको ये संपूर्ण लाभ देता हुआ, आपके जीवन के दुखों को मिटाता हुआ सुख की तरफ लेकर जाएगा। अभी ऑर्डर करें और सावन के महीने में अपना जीवन सावन जैसा हरा भरा कर ले। कन्या राशि, आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, चिंताओं से मुक्ति पाएंगे, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, कुछ ऐसे लोगों का साथ होगा जो आपकी कार्य स्थिति को सुधार सकते हैं। अपने माता जी की सेहत का समुचित ध्यान रखिएगा। आपके जीवन साथी के नाम पर आपको संपत्ति प्राप्त हो सकती है। आप अपने कार्यों में व्यस्त रहेंगे, रोमांटिक मूड पर रहेंगे, जीवन साथी के साथ आनंद में वक्त बिताएंगे। आप जिस भी काम को करना चाहेंगे वो बड़े आराम से पूरा हो जाएगा। दोस्तों यारों के साथ बर्थडे पार्टी वगैरह में जा सकते हैं। आप कुछ नई योजनाएं बना सकते हैं। आपका मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आप अपनी बात खुलकर सामने वाले को बता पाएंगे। आज आप चीजें स्पष्ट कर पाएंगे कि आपको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। आज आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर रहेगी।
बात करेंगे तुला राशि की। आपके लिए दिन शुभ रहेगा, आप उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, आपको भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा। जीवन साथी से रिश्ते बिगड़ सकते हैं, इसलिए सावधान रहिएगा। कोई कड़वाहट ना आए रिश्तों में, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। संतान की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होगा। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। आज आप अपने परिवार की आर्थिक उन्नति को लेकर आगे बढ़ेंगे। अगर अगर किसी को पैसा उधार वगैरह दिया है तो वापस मिल सकता है, उसके लिए प्रयास करने पड़ेंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आप संलग्न रहेंगे। जीवन साथी से निकटता बढ़ेगी। नजदीकी रिश्तेदारों से मतभेद दूर होगा। संबंधों में पुनः मधुरता जागेगी। आपका कॉन्फिडेंस आज थोड़ा सा मजबूत रहेगा, मेहनत बढ़ेगी। वृश्चिक राशि, वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय सावधानी रखिएगा। हर काम को करते हुए सावधानी रखिएगा। धन का निवेश सोच समझ कर करिएगा। जीवन साथी से तालमेल बिठाए रखिएगा। कुछ अनावश्यक तनाव रह सकता है, अनावश्यक वाद विवाद से बचे। किसी अशुभ समाचार के मिलने से निराशा हो सकती है। प्रेम संबंध में आज का दिन सामान्य है। ऑफिस में कोई एक्स्ट्रा जिम्मेदारी मिल सकती है। कोई नया काम शुरू करने का मौका हो सकता है। एक दूसरे की बात को ध्यान से सुनिएगा, तभी आज आप काम अच्छा कर पाएंगे। अपने जूनियर की भी सुने, सीनियर की भी सुने। ऑफिस में काम में कुछ रुकावटें आ सकती हैं। जीवन पर आज आप आज आप जीवन से कुछ सीखेंगे, आज आप अपने अनुभवों से कुछ सीखेंगे जो हमेशा आपको याद रहेगा। पुराने पैसों से जुड़ा कोई मामला सुलझ सकता है। धनु राशि, जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त होगा। निश्चित रूप से आप लोग एक दूसरे के करीब आएंगे। रोमांटिक मूड होगा। पढ़ाई लिखाई के लिए दिन अनुकूल है। व्यापारियों को नया साझेदार मिल सकता है। आपकी जमा पूंजी बढ़ने का दिन है। शेयर मार्केट पर निवेश करना शुभ नहीं रहेगा। स्वास्थ्य का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। खाने पीने के मामले में सावधान रहिएगा। रोजाना नियमित व्यायाम करिए। रोजाना जो दवाई खाते हैं वो दवाइयां भी खाते रहिए। पिता पुत्र की थोड़ी लड़ाई झड़प हो सकती है। भावनात्मक रिश्ते टूट सकते हैं। कानूनी कार्रवाई आज आप पर हो सकती है। चालान वगैरह आपका गाड़ी का कट सकता है। व्यापार में छोटा मोटा नुकसान भी आपको हो सकता है, बहुत ध्यान रखना होगा। विदेश जाने के रास्ते में रुकावटें नहीं आएंगी। माता से आपके रिश्ते अच्छे रहेंगे। माँ से आपका प्यार भी बना रहेगा और माँ से धन प्राप्ति के भी योग है। मकर राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास से करेंगे। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आपके मन में प्रसन्नता उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। किसी लंबी यात्रा पर जाएंगे। खिलाड़ी अपने खेल में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। मान सम्मान पदक जीतेंगे आप। आप जल्दी से अपने काम निपटा लेंगे। आज आज आपको कुछ बड़े बड़े निर्णय लेने पड़ सकते हैं। आप दोस्तों यारों के साथ खुशी के पल बिताएंगे। जरूरतमंद लोगों से आपकी मुलाकात होगी। मित्रों और परिवार वालों के साथ समय बिताएंगे। आपकी सलाह आपके काम आएगी। आज भगवान की कृपा आप पर बरस रही है। प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन मजबूत होंगे। कुंभ राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा। आपके मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारियों के लिए उन्नति का बहुत अच्छा मौका है। खिलाड़ियों के लिए दिन बहुत अच्छा है। आप बहुत अच्छा प्रदर्शन करेंगे। नौकरी में आज आपके प्रयास सफल रहेंगे। भाई बहनों की मदद से, दोस्तों यारों की मदद से आपके अटके हुए काम पूरे हो जाएंगे। आकस्मिक धन लाभ के योग बन रहे हैं।
शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का लाभ मिलेगा, पुरानी चीजों में सुधार होगा या बदलाव संभव है। मीन राशि, आज आप तनाव और समस्याओं से मुक्ति पालेंगे, परिवार और मित्रों के साथ आनंदित रहेंगे, किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक कार्यक्रम में जा सकते हैं, कोई नया वाहन खरीद सकते हैं, माता पिता से धन की प्राप्ति के योग हैं, आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे, आपकी जमा पूंजी बढ़ने का दिन है, आपको अच्छे मौके मिलेंगे। आज आप प्लानिंग करते हुए आगे बढ़िएगा, आप नौकरी में कोई बड़ा पद पा सकते हैं, आपको कोई नया ऑफर मिल सकता है, बड़ी बड़ी रुकावटें दूर होंगी, कोई बड़ा धन लाभ होगा, आमदनी के नए सोर्स बनेंगे, कोई यात्रा भी आपकी सफल होगी। कहीं सुनी बातों पर ध्यान मत दें, अपने कामों को करते रहें। हनुमान जी की उपासना करिए। हनुमान जी को आज शमी के फूल, शमी का वृक्ष होता है उसके फूल या पत्ती चढ़ाएं और हनुमान चालीसा पढ़ें और भगवान शिव पर भी ये सब अर्पण करें। आज मंगला गौरी व्रत है, आज मासिक शिवरात्रि है, बहुत ही शुभ दिन है, मंगलवार का दिन है। मंगला गौरी व्रत का कैसे करना चाहिए, मंगला गौरी व्रत में क्या उपाय करें कि शिव की कृपा बरसे। सबसे पहले तो ये रुद्राक्ष कवच पहन लीजिए, कल्याण हो जाएगा। दूसरा, मंगला गौरी के साथ हनुमान जी के चरणों का सिंदूर, मंगला गौरी माँ का जो मंदिर होगा वहां से जो उनका सिंदूर होता है ना, वो सिंदूर का टीका लगाएं और साथ ही साथ हनुमान जी के भी चरणों का सिंदूर माथे पर लगाएं, महाकल्याण होगा, सारे कष्ट दूर, एक ही दिन में सारे काम बन जाएंगे। विवाह के योग्य हैं अगर आप, तो जो भी जातक है मिट्टी का खाली बर्तन बहते हुए पानी में आज के दिन बहा दें। ओम गौरी शंकराय नमः मंत्र का जाप करें। तो मंगला गौरी व्रत वाले दिन ये उपाय करने से आपका सर्व कल्याण होगा, जीवन में खुशियां आएंगी। माँ के चरणों का सिंदूर और हनुमान जी के चरणों का सिंदूर माथे पर लगाएं और विवाह के योग्य जो भी बच्चे हैं, जो भी जातक हैं, वो मिट्टी का खाली घड़ा बहते पानी में बहाएं श्रद्धापूर्वक और ओम गौरी शंकराय नमः मंत्र का यथासंभव जाप करें, शिव जी पे जलाभिषेक करें, कल्याण ही कल्याण होगा। और आप सभी लोग जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं इस समय में, जय मां पार्वती कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और इस रुद्राक्ष को मंगाने के लिए आपको एस फोर्टीन लिखना है और ग्यारह सौ रुपये कीमत है, एक के साथ एक फ्री है। आज मासिक शिवरात्रि है, श्रावण की शिवरात्रि है, इससे अच्छा मौका और कहाँ मिलेगा शिव को प्रसन्न करने का। सावन के महीने में रुद्राक्ष को खरीदना मानो शिव का आशीर्वाद पाना, यही आपके जीवन का सबसे बड़ा पुण्य का काम होगा कि शिवरात्रि में आप रुद्राक्ष खरीदें और धारण करें। और ये शिव कवच तो बहुत ही बढ़िया कमाल की चीज है। जब आप इसको पहनेंगे तो भगवान शिव को प्रतिदिन नमस्कार करेंगे और शुक्रिया अदा करेंगे कि हे शिव, तूने मेरी बिगड़ी बना दी। अभी ऑर्डर करें, एस फोर्टीन लिखें। नमस्कार।